हेलो हantic, में दोष्टों दूस्तों में गॉरह वर्ड आप देख रहे हैं टेक्नियोईजिय यानी टेक्णिकल ज्यानग बंडार तो वीडियो बहुत मैटपून होगी वीडियो में लास तक बने रही गा और दोस्तों बिना देरी के वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों जिस तरह कोरोना वाइरस चाइना के वुहान सहर से आया है उसी तरह हंता वाइरस चाइना के युनान सहर में पाया गया है दोस्तो इस हंता वाइरस का पहला केस 23 मार्च को देखने के लिए मिला जिसकी कुछी घंटों में मौत हो गई दोस्तो युनान सहर में इसका एपिक सेंटर है और बैभ ब्यक्ति वहां से लोट रहा था और उसकी लोटते समय बस में ही मौत हो गई जिस बस में वह मौझूद था उस बस में उसके अलावा लगव 32 लोग और भी मौझूद थे जिनका सैंपल टेस्ट चेक अप के लिए बेज़ दिया गया है लेकिन अभी उनकी कोई भी रिपोर्ट नहीं आई है दोस्तो आपको इस हंता वाइरस से डरने की ज़्यादा ज़र जलता है यदि कोई भी अक्ति उनको छूने के बाद अपना हाथ अपने मू ना कान पर लगा लेता है तो यह वाइरस उकके सरीर में चला जाता है दोस्तों इस वाइरस के संक्रमल का पता लगने में एक सब्ता से आठ सब्तों तक का समय लग सकता है दोस्तों अगर कोई भी से संक्रिवित होने पर फेपड़ों में पानी वरने और सांस लेने में तकलिफ जैसी दिक्कते हो सकती हैं दोस्तों सबसे अच्छी बात तो यह है कि यह वाइरस एक से दूसरे ब्यक्ति में नहीं फैलता है जैसा कोराना में फैलता है तो अभी आपको इस हंता वाइरस से इसे में चिंतित होने की दोस्तों जैसा कि अभी तक आप पता चली गया होगा कि कल साम आठ वजे हमारे प्रदान मंतरी शीरी नरेंद मोदी जी ने लाइव आकर यह सूचना दी कि आज रात बारा वजे से 21 दिनों के लिए संपूर्ण भारत लोकडाउन कर दिया गया है द दोस्तों इस लोकडाउन का समकूर्ण सम्मान कीजिएगा क्योंकि दोस्तों इसी में हमारी और आपकी बलाई है दोस्तों घर से बाहर बिल्कुल भी मत निकलिए दोस्तों मोदी जी ने उसमें एक बात और बताई है कि आपको सिर्फ एक काम करना है इन 21 दिनों में सिर्फ आपको घर पर रहना है, घर पर रहना है, और सिर्फ घर पर रहना है, दोस्तों घर पर रहकर हम अपने घर, परिवार, अपने गाउं, अपना देश, सब कुछ बचा सकते हैं, तो दोस्तों stay home, save life, दोस्तों मैं मिलता हूं आपको किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप इस वीडियो को जादा से जादा से एर कर दीजिएगा, ताकि इस सूचना का जादा से जादा लोगों को पता चल सके, दोस्तों फिर मिलता हूं नई वीडियो में तब तक के लिए, जैन बंदे मात्रम